नमस्कार दोस्तों, यहाँ पे माइक्रोटेक ने काफ़ी टाइम से transformer less inverter on grid यहाँ पे बनाया है, जो कि आज हम इसका रिव्यू करेंगे, बताएंगे ये जो माइक्रोटेक का ऑन ग्रिड सोलर इन्वर्टर है दोस्तों, इसमें क्या बेनिफिट है, क्या आपको लगाना चाहिए कि नहीं, इस वीडियो में आपको हम सब कुछ डिटेल्स में बताने वाले हैं। दोस्तों यहाँ पे माइक्रोटेक आपको पता है शुरू से ही इन्वर्टर के मामले में काफ़ी नंबर वन है और दोस्तों काफ़ी पुरानी कंपनी है और microtek transformer वाले इन्वर्टर के साथ काफ़ी बढ़िया बढ़िया क्वालिटी के इन्वर्टर मार्केट में बना के सेल किया। बट माइक्रोटेक ने एक गलती किया कि अपने सिस्टम में एल्युमिनियम की बैंडिंग स्टार्ट कर दिया, इसलिए थोड़ा से मार्केट डाउन हो गया। फिर भी माइक्रोटेक काफ़ी बढ़िया है और सर्विस क्वालिटी में कोई कमी नहीं है। अब यहाँ पे ये माइक्रोटेक ने यहाँ पे फाइव वर्ष वारंटी, मतलब कि कोई ख़राबी होता है तो पाँच साल तक आपको सेवा मिलेगा। और यहाँ पे ये जो इन्वर्टर का मॉडल नंबर है, यहाँ पे इसमें माइक्रोटेक ने अलग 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 मॉडल यहाँ पे निकाले हैं अलग अलग प्राइस के साथ, मतलब कि टू टू किलोवाट, तीन किलोवाट, चार किलोवाट, पाँच किलोवाट, इसके ऊपर भी है दस किलोवाट। तो यहाँ पे अलग अलग इसके प्राइस हैं। अब यहाँ पे ये ऑन ग्रिड ऑफ ग्रिड क्या है चलिए बताते हैं। दोस्तों यहाँ पे देखिए, ये जो आपका इन्वर्टर है ऑन ग्रिड है, इसका मतलब ये है इसमें आप बैटरी बैंक नहीं लगा सकते। इसमें आप देखोगे तो यहाँ पे <clears throat> ये जो इन्वर्टर है आप इसमें देखोगे, इसमें आपको Solar Panel लगाने का सिस्टम है, मतलब कि आप इसमें विदाउट बैटरी का चला पाओगे, मतलब कि अगर धूप नहीं है तो आप इसको इस्तेमाल में नहीं ले सकते। दोस्तों मेरे एक डीलर है, मैंने उनसे बात किया तो वो बोले अड़तालीस वोल्ट का बैटरी बैंक लगेगा। पर फ्रेंड यहाँ पे मैंने उनके साइट पर चेक किया तो मुझे ऐसा कोई भी डिटेल शो नहीं किया। अब मुझे ये लग रहा है कि <clears throat> माइक्रोटेक ने कोई ऐसा इन्वर्टर लाया जो ऑफ ग्रिड और ऑन ग्रिड दोनों है, हाइब्रिड है, मुझे ऐसा तो अभी नहीं लगा। अब यहाँ पे दोस्तों काफ़ी लोग जो है इसको लेना चाहते हैं, काफ़ी लोग और ब्रांड का लेना चाहते हैं। दोस्तों मैं आपको बता दूं, ये जो कंपनियां बना रही है ट्रांसफार्मरलेस इन्वर्टर, ये अपने इंडिया का नहीं है, पहले बता रहा हूं दोस्तों। ये आपको बता दूं कि ये चाइना से एक्सपोर्ट होते हैं, यहाँ पे दोस्तों लाने के बाद उसको मैन्युफैक्चरिंग करते हैं, टैग डालते हैं और आपको सेल करते हैं। दोस्तों आप इसको ओपन करके देखोगे तो यहाँ पे आपको कोई भी इसमें जो कंपोनेंट्स लगे हैं, जो पार्ट लगे हैं, आप इसको चेक करोगे तो आपको पूरा इसमें आपको मिलेगा चाइनीज़ प्रोडक्ट। तो यहाँ पे दोस्तों आपको जितने ब्रांड हैं अभी ये ओनली चाइना से ही ये आ रहे हैं, अभी इंडिया में दोस्तों ये नहीं बन पा रहे हैं। और जिस दिन इंडिया में बनना चालू होगा उस दिन इसका दाम दोस्तों आधा हो जाएगा। तो इसलिए इस पे कंपनियां काफ़ी हद तक इसमें अपना जो है मुनाफा चार्ज और सर्विस ऐड कर रही हैं। अब सवाल इसको लेने का, फ्रेंड देखिए ऑन ग्रिड आप सिस्टम कभी मत लगवाना, मैं मना इसलिए कर रहा हूँ। ऑन ग्रिड आपको खेत में जैसे कि मान लो ज़्यादा खेती है, खेती अधिक करना है तो आप इसको लगा लेना। बाकी फ्रेंड आप घर के लिए ऑन ग्रिड मत लगवाना क्योंकि इससे आपका लॉस जाएगा। और जो नेट मीटर आता है फ्रेंड उसको लगाने से आपकी बिजली और लफड़े में आ सकती है। मेरे एक मित्र थे, उन्होंने हमको बताया कि मुझे एक लोग ने ये चीज़ लगाया था, मतलब कि ऑन ग्रिड ऑन ग्रिड लगवा के नेट मीटर लगवा दिया, काफ़ी मेरा लॉस गया, काफ़ी बिजली बिजली बिल आया, काफ़ी दिक्कत होता है, कभी ख़राब हो गया। तो इसलिए आप ऑफ ग्रिड लगवाएं। अगर इसका ऑफ ग्रिड वर्जन मिला तो आप लगवाएं, कोई दिक्कत नहीं है। बाकी वैसे अलग अलग मॉडल है, आप इनके ऑफिशियल साइट से और नियर डीलर से ले सकते हैं, आपको सस्ते में पड़ेगा। ऑनलाइन से पाँच से छः हज़ार आपको ऑफलाइन सस्ता मिलेगा ये वाला आपको सोलर इन्वर्टर। इसकी बिल्ड क्वालिटी के बारे में बात करूं तो भाई माइक्रोटेक ने टैग डाला है तो सर्विस तो आपको मिलेगा ही। बाकी इसमें आपका कोई भी लॉसेस प्रॉब्लम नहीं है। इसमें लिथियम बैटरी आप लगा सकते हो, एसिड बैटरी भी आप इसमें यूज कर सकते हो। बाकी आपने जान लिया, समझ लिया, आप बताना आप किस ब्रांड का पसंद करते हो, अपने कमेंट में जरूर शेयर करना। बाकी बहुत सारे मार्केट ब्रांड में आ चुके हैं। वीडियो कैसा लगा लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना।